हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका the Zorawar classes पे। जैसा कि आप लोगों ने देखा कि हम सीरीज चला रहे हैं वन वर्ड TGT का। एक्चुअली क्या है कि मैं पूरे वीक में दो क्लासेस आपकी कम से कम एक टॉपिक पे ले सकता हूँ इंग्लिश की। जैसे वन वर्ड TGT की दो टॉपिक हो गए, दो दो वीडियोज हो गए। इस तरह से मैं अगर नेक्स्ट जब नेक्स्ट डे हम लोग मिलेंगे तो वहां पे इडियम्स फ्रेज चलेंगे। तो जो लोग बच्चे परेशान हैं कि ये इडियम्स फ्रेज जो है वो नहीं चल रहा है, तो वो परेशान ना हो, बिल्कुल सब कुछ चलेगा। आप बिल्कुल थोड़ा सा धैर्य रखिए, थोड़ा सा अपने अंदर पेशेंस लाइए एंड हम लोग पूरी की पूरी सारी की सारी चीजें करेंगे। एंड कुछ मेरे अंदर की जो भी चीजें हैं, जो भी अ, मुझे कमियां लगती हैं, मैं उसे डेली डेली सुधारने की कोशिश करता हूं। मैं कमेंट्स पढ़ता हूं आप सबके, सो प्लीज आप लोग बिल्कुल अपनी तैयारी बनाए रखिए। बाकी जो भी कमियां हम लोगों में हो रही हैं वो सारी सारी हम लोग सुधारेंगे, आप उसके लिए बिल्कुल परेशान ना होइए, ठीक है। चलिए हम आगे स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम लोग डेली पंद्रह आपके वन वर्ड TGT को कर रहे हैं। अगर जो लोग पहली बार जुड़े हो, हमारे इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो, वो लोग अपने व्हाट्सएप नंबर से इस व्हाट्सएप नंबर पे अपना नाम और पोस्ट भेज देंगे, जिससे उनको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलता रहेगा regarding all the news regarding KVS and आपके जो वीडियोस आती हैं उनकी लिंक, सारी चीजें आपको प्रोवाइड होती रहेंगी टाइम टू टाइम। Because कभी-कभी होता है यूट्यूब आपको लिंक नहीं सेंड करता है, तो वो यूट्यूब का एक कह सकते हो कि उसका एक सिस्टम है जिसको वो चीजों को अपने हिसाब से करता है। खैर इसीलिए तो हम लोग एक साथ जुड़ रहे हैं एक व्हाट्सएप से, जिसमें एक व्हाट्सएप ग्रुप ब्रॉडकास्ट का उससे आपको जोड़ दिया जाएगा, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं। अपना पहला वन वर्ड TGT लिखा गया है, जैसा कि हम लोगों ने पंद्रह कर लिया इसके पहले पिछले वीडियो में, एक वीडियो में हमने कर लिया है, जाके उसको करिए। हमारा सोलहवां जो दिया गया है, doubtful about the existence of God, जो किसी भी भगवान की, ऐसा इंसान जो किसी, जो भगवान की एग्जिस्टेंस में, यानी कह सकते हो कि गॉड के मौजूदगी के, के बारे में डाउटफुल हो, उसको संदेह हो, उसे हम क्या कहते हैं? तो ऐसे हम लोगों को एग्नोस्टिज्म कहते हैं, एग्नोस्टिस, एग्नोस्टिसिज्म कहते हैं, जिसका मतलब होता है जो ईश्वर की अस्तित्व पर शंका करे, एग्नोस्टिसिज्म, ठीक है। इसका मतलब होता है जो ईश्वर के अस्तित्व पर क्या करे, शंका करे। मतलब अब देखो इसको याद कैसे करोगे कि जो गॉड के अस्तित्व पर यानी उनके एग्जिस्टेंस पर डाउट करे उसे हम क्या कहते हैं? तो एग्नो से याद कर सकते हो कि किसी भी चीज के ना होने की वजह से, ठीक है, ऐसा, ऐसे लोग जो निगेटिव हो, एग्नो से याद कर सकते हो जो निगेटिव हो, मतलब गॉड नो का मतलब ना हो, जो ऐसे लोग होते हैं, आप याद कर सकते हो एक ऐसा इंसान जो गॉड के ना होने पर शंका करे या कह सकते हो कि बिलीव ना करे उनके ना होने पे, उसे हम याद कर सकते हैं। तो एग्नोस्टिसिज्म जो होते हैं वो लोग ऐसे ही होते हैं कि जो ईश्वर के संग न होने की क्या करते हैं, अस्तित्व पर शंका करते हैं। नेक्स्ट है one who belongs to different country race of group, ठीक है।
एक ऐसा इंसान जो आ, क्या करता हो, किसी दूसरे देश से बिलोंग करता हो या किसी अलग ग्रुप से बिलोंग करता हो। रेस ऑफ ग्रुप का मतलब होता है किसी अलग जगह से बिलोंग करता हो, उसे हम क्या कहते हैं? एलियन सुने हो? एलियन बोलते हैं। एलियन का मतलब होता है गैर नागरिक। तो ये चीज ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाएगा आपसे एग्जाम में, ये बहुत इंपॉर्टेंट है पहला एंड आपका दूसरा, ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ध्यान से सुनिए, सुनिएगा, one who belongs to different country race of group, उसे हम बोलते हैं एलियन, ठीक है। One who belongs to different country race of group, उसे बोलते हैं एलियन, जिसे बोलते हैं हिंदी में गैर नागरिक, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। नेक्स्ट दिया गया है हमारे लिए allowance fixed after divorce to a wife. जो डाइवोर्स के बाद एक वाइफ के लिए अलाउंस फिक्स्ड होता है उसे हम क्या कहते हैं? ध्यान से सुन, बताइए कि जो अलाउंस होता है, जो भी अलाउंस फिक्स्ड होता है डाइवोर्स के बाद जो वाइफ को दिया जाता है, जो भी पैसे दिए जाते हैं, उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है एलिमोनी। एलिमोनी याद रखना कि ऐसा मोनी से आप याद कर सकते हो कि मनी, क्या याद कर सकते हो? मनी। ऐसा मनी, ठीक है, ऐसा मनी जो कब दिया जाता हो? आपके अलायंस के बाद दिया जाता हो, मतलब सॉरी आपके डाइवोर्स के बाद दिया जाता हो, तो ऐसी मनी को हम क्या कहते हैं? एलिमोनी कहते हैं, जो कि डाइवोर्स के बाद दिया जाता है, यानी तलाक पश्चात की जीवन वृत्ति को। याद रखिएगा, अभी मैं रिपीट करूंगा तो आपको तुरंत से तुरंत बताना, इसलिए कॉपी पेन लेके बैठो, चीजों को अच्छे से लिखते रहो, समय से लिखते रहो, क्योंकि देखो जब ये बाद में आप देखोगे ना तो आपके लिए बर्डन हो जाएगा। अभी लिखते जाओगे सब आसान रहेगा। एंड मैं आपको फिर से बता दूं, बताना चाहता हूं कि आपके इंग्लिश का दो सेक्शन है, एक जनरल पार्ट में आएगा और एक आपका मेन पार्ट में आएगा। तो जो जनरल पार्ट में इंग्लिश आएगी वो भी दस नंबर की आएगी और इसमें भी इंग्लिश कितने की आएगी, दस नंबर की आएगी। तो मान के चलो एक नंबर अगर ईडियम फ्रेज से आ गया, एक नंबर वन वर्ड SUBTITUTION से आ गया, एक नंबर सिनोनिम्स आ गया, एक नंबर एंटोनिम्स आ गया, तो इस तरह से हमारे पास एक पार्ट में चार नंबर सिर्फ इन्हीं चार चीजों को पढ़ करके चार नंबर एक पार्ट में एंड चार नंबर दो पार्ट में, यानी कि आठ नंबर हमें पूरे के पूरे क्या होने हैं, मिलने ही मिलने हैं। सो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर आप बीस में से आठ नंबर की प्रिपरेशन कर रहे हो तो टाइम तो थोड़ा लगेगा ही ना। आप सोचो बीस में से आठ नंबर आपको लाना है तो टाइम तो थोड़ा लगेगा ही ना। इसलिए हमें ये सब चीजों को बहुत ध्यान से पढ़ना है, क्योंकि आपके दोनों पार्ट में ये चीजें आएंगी, ठीक है। तो हमने तीन चीजें पढ़ी, जो गॉड के ऊपर डाउटफुल होता है उसे बोलते हैं एग्नोस्टिज्म। नेक्स्ट हमने पढ़ा one who belongs to different country, उसे एलियन बोलते हैं। अलायंस, अलायंस जो होता है वो जो डाइवोर्स के बाद अलायंस दिया जाता है उसे हम बोलते हैं एलिमोनी, ठीक है। तो I hope आपको ये सारी चीजें समझ में आई हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं, दिया गया है हमारे सामने Story in which ideas are symbolised as people, जिसमें एक ऐसी कहानी जिसमें स्टोरी जो होती है या जो आइडियाज होते हैं वो सिम्बलाइज्ड होते हैं एज ए पीपल। जैसे मैं एक एग्जांपल देना चाहता हूं, आप रूसो का नाम सुने होंगे। रूसो का एक एमिल करके एक कैरेक्टर है, या कह सकते हो उसकी एक बुक है जिसमें एमिल को ही उसने एक कैरेक्टर भी माना है और अपने अपना लड़का भी माना है। तो इसका मतलब क्या होता है कि जो आइडियाज हैं उसने सिम्बलाइज किया है as a as a people, ठीक है। तो उसे हम क्या कहते हैं, एलिजोरी बोलते हैं। एलिगो एलिजोरी या एलिगोरी दोनों लोग बोल, दोनों चीजों को बोला जाता है, दोनों तरह से इसका हम प्रोनाउंसिएशन कर सकते हैं। तो एलेगोरी बोल, बोलते हैं, जिसका मतलब होता है प्रतीक कथा, जिसमें हम क्या कर सकते हैं, प्रतीक को एक जो सिंबल होता है उसे हम एक नाम दे देते हैं, उसे हम क्या करते हैं, एक नाम दे देते हैं। कोई भी चीज का सिंबल, जैसे सिंपल है, आप बताओ कि जो अभी हम केमिस्ट्री पढ़ेंगे ना, तो उसमें जब मैं आपको पढ़ाऊंगा कि केमिकल्स या कह सकते हो जो एलिमेंट्स हैं उनके नाम कैसे दिए गए, तो उनके नाम दिए जाते हैं। पहले जानते हो, पहले आपको हाइड्रो कार्बन को इस तरह से कुछ बना के दिया जाता था, मतलब इस तरह से चारों तरफ गाढ़ा गाढ़ा सा काला बना करके कार्बन को रिप्रेजेंट किए थे, ठीक है। हाइड्रोजन को बनाने के लिए एक बार ऐसे किए थे और एक बार ऐसे किए थे, तो इस तरह से हम रिप्रेजेंट करते थे सिंबल्स को। तो इस सिंबल्स को हमने एक नाम दे दिया क्या, हाइड्रोजन। तो आप समझना, यहीं से कनेक्ट कराना कि जब किसी स्टोरी में कुछ आइडियाज आते हैं उन्हें हम क्या करते हैं, सिम्बलाइज्ड कर देते हैं एज अ पीपल, ठीक है। एज पीपल मतलब लोगों की तरह हम उन्हें नाम दे देते हैं, उन्हें सिम्बलाइज्ड कर देते हैं, उसी को हम कहते हैं एलिगोरी, ठीक है। I hope आपको समझ में आया होगा, क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट हमारे सामने है, देखिए नेक्स्ट हमारे सामने है commencement of adjacent words with the same letter. जो कमेंसमेंट होता है एक एडजेसेंट वर्ड्स के जो सेम लेटर से आते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं, उन्हें हम कहते हैं एलिटरेशन। क्या बोलते हैं, एलिटरेशन, जिसे अनुप्रास बोलते हैं, ठीक है। एलिटरेशन बोलते हैं जिसे अनुप्रास के नाम से जाना जाता है, ये चीज ध्यान दीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारे सामने आता है one who lives and work, lives and works for the welfare of others. जो क्या होता है, जीवित रहता है और काम करता है क्या करने के लिए, वेलफेयर ऑफ अदर्स, दूसरों के हेल्प करने के लिए। जैसा कि अभी आपके the Zorawar classes पे पूरी प्रोसेस यही है। तो इसको, ऐसे इंसान को हम क्या कहते हैं, तो ऐसे लोगों को हम बोलते हैं अल्ट्रिस्ट। अल्ट्रिस्ट का मतलब होता है परोपकारी। आप देख सकते हो जो क्या करते हो, जो जिंदा हो और वर्क करते हो किसके लिए, वेलफेयर ऑफ द अदर्स, इसको हम क्या बोलते हैं, अल्ट्रिस्ट बोलते हैं। तो ये चीज ध्यान दीजिएगा। और हाँ, दूसरी चीज ये हो गई कि एक कबीरदास का दोहा कहा गया है ना, निंदक नियरे राखी आंगन कुटी छवाए। तो जो लोग भी आपकी कमियों को बता रहे हैं उनको हम दूर नहीं रख सकते हैं, उनको अपने पास रखो। क्या होता है कि उनको इतने पास रखो, उस दोहे का क्या मतलब है कि निंदक नियरे राखिए आंगन कुटी छवाए, उनको इतने पास रखो कि आंगन में अगर हो सके तो उनकी जो कुटी है यानी उनका जो घर है, उनका घर अपने आंगन में बनवा लो, इतना नजदीक रखो, ठीक है। ठीक है, उससे क्या होता है कि आपके अंदर की जो कमी होगी वो जब जब याद दिलाएंगे आप उतने ज्यादा निखरते जाएंगे। सो मुझे ऐसे लोगों से कोई दिक्कत नहीं है, जो भी हैं, जो भी मेरे कमियों को बताते हैं, इसलिए मैं आप सबसे बोलता हूं, मैं खुद रिक्वेस्ट करता हूं कि जो भी आपको कमी दिखे उससे कमेंट बॉक्स में बता दिया कीजिए, मैं उसे जरूर से जरूर सुधारने की कोशिश करूंगा, ठीक है। तो ऐसे लोगों का स्वागत है, बिल्कुल तहे दिल से स्वागत है जो मेरे कमियों को बता सकते हो, क्योंकि मैं चाहता हूं कि मैं परफेक्ट बनूं, इसलिए आप मेरी कमियों को बताते रहिए, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो one who lives and works for the welfare of the others उसे बोलते हैं एल्ट्रिस्ट, मतलब होता है परोपकारी। याद याद रखिएगा, क्योंकि अभी हम लोग आएंगे पढ़ने तो ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अच्छा देखो इसको कैसे याद कर सकते हो, यहाँ पे स्टोरी दिखा गया ना, और यहाँ पे क्या लिखा गया है, गोरी। अब ये लड़की से मत कनेक्ट करा लेना सब लोग, हमेशा दिमाग वहीं। तो इसका मतलब क्या होता है, स्टोरी से ऐसी स्टोरी जिसमें हम आइडियाज को सिम्बलाइज कर देते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, एलेगोरी, ठीक है। तो ये ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट देखते हैं, तो हमारे सामने अगला दिया आता है लैकिंग प्रोफेशनल स्किल्स और एक्सपर्टीज, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होता है कि प्रोफेशनल स्किल्स में कमी हो या एक्सपर्टीज में कमी हो, उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम कहते हैं अमेच्योर, या आप सिंपल सी बात है गैर पेशेवर देखे हो ना, तो इसी तरह से याद कर सकते हो कि जो मैच्योर लोग नहीं होते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं, अमेच्योर, यानी गैर पेशेवर, यानी लैकिंग प्रोफेशनल स्किल, उनके अंदर कमी होती है प्रोफेशनल स्किल्स की या एक्सपर्टीज की कमी होती है, ठीक है। नेक्स्ट आता है diplomatic representative of one country in an other, ठीक है, यहाँ पे आर जोड़ दीजिएगा। अ डिप्लोमेटिक रिप्रेजेंटेटिव, जो डिप्लोमेटिक रिप्रेजेंटेटिव होता है, जैसे आप सुने होंगे राजदूत या दूत भेजे जाते हैं दूसरे देशों में, उन्हें हम क्या कहते हैं, जो डिप्लोमेटिक रिप्रेजेंटेटिव होते हैं उन्हें देखो एम्बेसडर यानी राजदूत बोलते हैं, मैंने आपको समझाया भी। तो एम्बेसडर बोलते हैं जो एक डिप्लोमेटिक रिप्रेजेंटेटिव होते हैं हमारे देश के किसी दूसरे देश में, उन्हें हम राजदूत बोलते हैं या एम्बेसडर बोलते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, equally skillful with each hand, मतलब उसके दोनों हाथ एक तरह से कह सकते हो कि बराबर स्किलफुल हैं, मतलब किसी में कमी नहीं है। जैसे मान लो कोई है जो मैथ में भी अच्छा है और वो आपके कह सकते हो कि ईवीएस में भी अच्छा है, तो वो क्या है कि वो इक्वली स्किलफुल है विथ ईच हैंड, उसके सारे सब्जेक्ट अच्छे हैं। ऐसे लोगों को हम क्या कहते हैं, आप लोगों, आप सब लोग ऐसे हो, आप सब लोगों का सब कुछ अच्छा है, इसलिए आप लोग देख लो कि आपको क्या कहते हैं, आपको बोलते हैं एम्बिडेक्स।
सॉरी फ्रेंड्स, बीच में रिकॉर्डिंग थोड़ी सी पॉज हो गई थी किसी कारण से। सो, खैर हम लोग क्या पढ़ रहे थे, equally skillful with each hand, इसको हम बोलते हैं एम्बिडेक्स्चर, ठीक है, एम्बिडेक्स्चर बोलते हैं। इसका मतलब होता है दोनों हाथों से निपुण होना, जो कि आपके दोनों हाथों से निपुण होते हैं, स्किलफुल होते हैं। जैसा कि आप सब लोग हो, आप सब लोग हर सब्जेक्ट में अच्छे हो, इंग्लिश अच्छे से कर रहे हो, फिजिक्स अच्छे से कर रहे हो, साइंस अच्छे से कर रहे हो। अगर आप लोग नहीं देख रहे हो साइंस की वीडियो तो प्लीज कंटिन्यू देखते रहिएगा। जिनको क्वेश्चन आंसर करने हैं साइंस के, वो मैं बता रहा हूँ कहाँ से कर सकते हैं। जिनको साइंस के क्वेश्चन आंसर करने हैं उनका मैं जगह बता रहा हूँ, क्योंकि देखो मैं कितना करा रहा हूँ वो मैटर नहीं करता, मैटर ये करता है आप खुद से कितना कर रहे हो, ठीक है। तो साइंस के जिनको करने हैं वो नाइन्थ की एंड टेंथ की सीबीएसई के पेपर्स ले लें। सीबीएसई के जितने भी प्रीवियस ईयर के पेपर हुए हैं और जो टॉपिक आपके सिलेबस में है, जैसे पूरी फिजिक्स आपके नाइन्थ की आपके सिलेबस में है, सिवाय ग्रेविटी का जो एक चैप्टर है ग्रेविटेशनल फोर्स, ठीक है, इसको छोड़ के पूरा चैप्टर आपके फिजिक्स में, फिजिक्स का जो नाइन्थ का फिजिक्स है वो पूरा का पूरा आपके सिलेबस में है। सो सीबीएसई का वो पेपर आप लोग ले सकते हो, कहीं से भी ऑनलाइन डाउनलोड कर सकते हो या जहां भी आपके अगल बगल किसी बुक शॉप में मिले तो वहां से जाके परचेज कर लो, आपके लिए काफी बेनिफिट होगा। सो हमने यहां से प्रैक्टिस काफी ज्यादा कर सकते हो आप, जितनी भी चीजें आपको पढ़ाई जा रही हैं, ठीक है। तो आप देखते हैं हमने 22 नंबर पे पढ़ा लैकिंग प्रोफेशनल स्किल्स को क्या बोलते हैं, मैच्योर बोलते हैं। Diplomatic representative of one country in another, उसको एम्बेसडर बोलते हैं। And equally skillful with each hand को एम्बिडेक्स्चर्स बोलते हैं, मतलब दोनों हाथों से क्या होते हैं, निपुण होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट हम देखते हैं अपना, तो हमारे सामने आ गया having more than one possible meaning, जिसके पास क्या होता है, एक से ज्यादा पॉसिबल मीनिंग हो, उन्हें हम क्या कहते हैं, उन्हें हम बोलते हैं एम्बिगस, ठीक है, एम्बिगस बोलते हैं, यानी अस्पष्ट अर्थों वाले, जिनके पास एक से ज्यादा मीनिंग हो। जैसे एक अलंकार जब आप पढ़ोगे हिंदी में तो आता है कनक कनक, जिसे इंग्लिश में फिगर ऑफ स्पीच बोला जाता है, कनक कनक ते सौगुनी, है ना। तो इसका देखो ये कनक का मतलब यहाँ पे अलग होता है और इस कनक का मतलब यहाँ पे अलग होता है, यानी इनके पास एक से ज्यादा मीनिंग है, ध्यान रखना, मोर देन वन, ठीक है। जिनके पास एक से ज्यादा मीनिंग होते हैं उन्हें अस्पष्ट अर्थों वाले बोलते हैं, यानी उनका स्पष्ट अर्थ नहीं निकलता है कि इनका इस जगह अगर प्रयोग किया जा रहा है तो क्या स्पष्ट अर्थ है, वो सिचुएशन के अकॉर्डिंग डिपेंड करने लगता है। तो I hope आपको ये चीजें समझ में आई होंगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो हमारे सामने आ गया पार्शियल और टोटल लॉस ऑफ मेमोरी। जो पार्शियल होता है थोड़ा या पूरा, अरे वो गजनी, गजनी नहीं देखे हो तो गजनी यानी पार्शियल और टोटल लॉस ऑफ मेमोरी को क्या कहते हैं, एमनेसिया बोलते हैं, याद रखिएगा विस्मरण बोलते हैं, एमनेसिया ये एक तरह की बीमारी होती है, इसको ध्यान से समझिए, गजनी से याद कर सकते हो, यानी उसको जो बीमारी होती है वो एमनेसिया की होती है, आप उसको याद कर सकते हो, ठीक है।
अगला देखते हैं, हमारे सामने आता है general pardon of political offender. तो ये तो आप सबको पता होना चाहिए कि जो पॉलिटिकल ऑफेंडर होते हैं उनका जो एक माफी पत्र होता है उसे हम क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं एमनेस्टी। एमनेस्टी से याद कर सकते हो। एमनेसिया का मतलब होता है विस्मरण और एमनेस्टी का मतलब होता है अपराध क्षमा। जो एक जनरल पार्डन होता है, क्षमा करना होता है या कह सकते हो माफी मांगना होता है, उसे हम क्या बोल सकते हैं, एमनेस्टी बोलते हैं। एमनेसिया से आप इसको कनेक्ट करा सकते हो कि भैया हम वो अपनी गलती को भूलना चाहते हैं, विस्मरण करना चाहते हैं। गजनी याद रखना यहाँ पे जब भी ये आएगा पार्शियल या टोटल, और गजनी से याद रखो कि उसको कौन सी बीमारी हो गई थी, एमनेसिया बीमारी हो गई थी। सो लास्ट के थ्री हम देखते हैं दोस्तों, बहुत ध्यान से समझिएगा। तो हमारे पास दिया गया है animals which live both and land, which live both on land and in water. ऐसे जानवर जो आपके जमीन पे भी रहते हो और कहाँ रहते हो, पानी में भी रहते हो, उन्हें हम क्या कहते हैं, तो उन्हें हम बोलते हैं एम्फीबियन। एम्फीबियन का मतलब होता है उभयचर। क्या बोलते हैं, एम्फीबियन का मतलब होता है उभयचर, ठीक है। याद रख सकते हो इस चीज को कि जो दोनों में रहते हो। अच्छा देखो, बाई का मतलब होता है ना लगभग लगभग दोनों में। जैसे आप एक वर्ड पढ़ते हो बाइलिंगुअल, बाइलिंगुअल का मतलब क्या होता है, बाइलिंगुअल का मतलब होता है द्विभाषी। जहां भी आप देखो, देखो आप जहां भी बायो, बायो कह सकते हो कि जितनी जहां भी बाई लगता है, ठीक है, उसे हम बोलते हैं डबल से, या कह सकते हो दो से कनेक्ट करा सकते हो, ठीक है। तो इसीलिए इसको भी कनेक्ट करा सकते हो कि ऐसे लोग जो दोनों जगह से रहते हो, जो दोनों जगह रहते हो, उन्हें हम क्या कहते हैं, उन्हें हम बोलते हैं एम्फीबियन, ठीक है। नेक्स्ट हम अपना देखते हैं, तो दिया गया है design designated sections of seats in any part of a theatre. जो एक डिजाइनेड सेक्शन नहीं होता है सीट्स का, उसे हम क्या कहते हैं किसी भी थिएटर में। खैर अभी तो थिएटर खुले हुए हैं तो आप लोग बहुत ध्यान से जाइएगा पिक्चरों को देखने के लिए, क्योंकि केवीएस में सेलेक्ट होने के बाद बहुत अच्छे से देखा जाएगा। पहले पढ़ लेते हैं। तो एम्फी थिएटर बोलते हैं उनको, क्या बोलते हैं, एम्फी थिएटर यानी अखाड़ा बोलते हैं, जहां पे एक डिजाइनेड सेक्शंस होता है, डिजाइनेटेड सेक्शन होता है सीट्स का any part of a theatre, तो उसे हम बोलते हैं अखाड़ा। जहां पे जैसे देखे होगे दंगल मूवी देखो तो बीच में क्या होता है, एक गोल सा बनाया गया होता है जिसके चारों तरफ क्या बोल एक डिजाइन में सीट्स लगी होती है, तो उसे हम बोलते हैं अखाड़ा, ठीक है। Last and but not the not the least, तो ध्यान से समझिए, the loss of ability to feel pain while still conscious, ठीक है। जो आपकी पेन होता है या लॉस होता है किसी भी चीज के एबिलिटी का, उसे हम क्या बोलते हैं, तो एनालगेसिया बोलते हैं, यानी दर्द की अनुभूति न होना। जब भी आप एबिलिटी को लॉस करते हो, एबिलिटी का लॉस होना और उसमें पेन का फील ना होना, यानी कह सकते हो कि हमेशा बना होना, उसे हम बोलते हैं एनालगेसिया, यानी दर्द की अनुभूति न होना, ठीक है। सो हम फिर से एक बार रिवाइज करते हैं फटाफट, ध्यान से समझिएगा क्या क्या कहते हैं उसको। तो सबसे पहले the loss of ability to feel pain while still conscious, conscious, तो इसको हम बोलते हैं एनालगेसिया। नेक्स्ट हमारा दिया गया है डिजाइन सेक्शन, तो इसको बोलते हैं अखाड़ा, जिसे हिंदी में सॉरी इंग्लिश में बोलते हैं एम्फी थिएटर। नेक्स्ट दिया गया animals which live both and both on land and water, तो इसको क्या बोलते हैं? एम्फीबियन, एम्फीबियन बोलते हैं, जैसा कि आप लोग देखें। नेक्स्ट हमारा आ गया है a general pardon of political offender, तो इसको हम क्या बोलते हैं? एमनेस्टी बोलते हैं। इसी तरह से हमारा नेक्स्ट आता है हमारे सामने पार्शियल और टोटल लॉस ऑफ मेमोरी, जो कि गजनी से मैंने कनेक्ट कराया, तो एमनेसिया बोलते हैं इसको, ऐसी बीमारी हुई थी एमनेसिया बोलते हैं। तो नेक्स्ट हमारे सामने आएगा having more than one possible meaning, तो इसको हम क्या बोलते हैं? एम्बिगियस बोलते हैं। नेक्स्ट हमारे सामने आता है, आपके सामने ये पूरी एक्सरसाइज आती है। तो इस तरह से दोस्तों आप पूरी चीजों को रिवाइज करिए, अच्छे से पढ़ते रहिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में इडियम्स एंड फ्रेज के साथ, तब तक के लिए thank you, thank you so much.